तो दोस्तों अगर आप भी CSC DGPay चलाते हैं तो आप सभी के लिए एक और बड़ी खुशकबरी निकल के आई है क्योंकि फ्रेंट DGPay ने अपना नया बर्जन लाउंच कर दिया है जिसका नाम है DGPay 6.0 जिया फ्रेंट 6.0 जो वर्जन ने वो लाइब कर दिया गया है फ्रेंट इस वर्जन में क्या खास है कहां से आपको यह डाउनलोड करना होगा उसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पूरा प्रोसेजर जान लेते हैं तो जैसे के फ्रेंट्स हमें यहां पर बताया गया था कि जो यहां पर DGPay है यहां में कुछ निव फीचर्स यहां पर आने वाले हैं इसलिए अभी इसको लाइब भी किया गया है लेकिन अभी भी यह सही तरीके से खुल नहीं रहा है क्योंकि इसमें अभी भी कुछ ना कुछ काम चल रहा है इसलिए यह सही तरीके से नहीं खुल रहा है लेगर फ्रेंट्स हमें यहांपे बताया गया है कि act host ना नया जो है इसके अंदर होने वाला है चलिया फ्रेंट्स बात में जो भी है completed जब चाले हो जाता है तो इसमें की जो भी फीचर आएंगे वो तो हम आपको बतायी देंगी किया इसमें जोड़ा जाता है finally friends फिलाल हम आपको दिखा देते हैं कि कहां से आपको यह नया जो वर्जन है वो डाउनलोड करना है तो दोस्तो आपको इस नए DZPay को डाउनलोड करने के लिए आना होगा इस पेज पे और इस पेज पेज पेज़ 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 पाउनलोड करने के लिए आपको आना होगा इस वेबसाइट पे इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा वहाँ पे क्लिक करके सीधे ही आप आ सकते हैं जब यहाँ पे आएंगे तो आपको लिखा मिल जाएगा DZPay 6.0 नहीं मिलता है तो आप यहाँ पे सर्च में सर्च कर सकते है DZPay 6.0 उसके बाद यह पोस्ट आएगा इसे खोल लीजिए और जब आप इसे खोलेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए लिंक भी आपको दी जाएगी तो यहाँ पे देखे नीचे आईए यहाँ पे लिखा है DZPay 6.0 जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपके सामने यही वाला पेज खुल जाएगा जो कि मैंने आपको अभी कुछ टाइ करना था यहाँ फ्रेंट्स यह आपका उपर वाला है विंडोस बर्जन नीचे वाला है आपका एप्लिकेशन मोबाइल के लिए बीच बाला फ्रेंट्स अभी अपडेट नहीं किया गया है इस पे काम चल रहा है फिलाल फ्रेंट्स यह अभी दोनों ही डाउनलोड नहीं हो नए वर्जन को इंस्टॉल कर लीजे अपने मोबाइल में या फिर अपने कम्पीटर में और मुझे आप इसे टेस्ट करके बताईए कि आपको यह पुराने से अच्छा लगा या फिर नहीं लगा तो कमेंट बॉक्स में अपनी राह जरूर लिखिएगा कि आपको यह इस ब्रहें